हेलो फ्यूचर डॉक्टर्स, मैं हूं अविनाश। इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि कल जो हमारा neet का एग्जामिनेशन हुआ है, अगर हमारा स्कोर आ रहा है 500 से 600, तो ऐसे कौन से Government Medical Colleges हैं जो कि हमें टारगेट करने चाहिए। ओके, मैं यहाँ पे रैंक वाइज भी डिस्कस करूंगा, तो प्लीज़ मेक श्योर करो कि वीडियो को एंड तक देखना। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं क्विक अपडेट देना चाहता हूँ कि अगर आपके मार्क्स आए हैं, ओके, तो हमारे ये टूल लाइव है, ये totally free of cost tool आपके लिए अवेलेबल है। ओके, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाओ इसे एक्सेस करो, पता करो आपके नंबर पे एक्सपेक्टेड रैंक कितनी है। अभी हम डिस्कस कर रहे हैं 500 से 600। मैंने कैलकुलेट पे क्लिक किया तो एज पर दी कैलकुलेशन 19,000 से लेके 23,000 तक आपकी रैंक एक्सपेक्टेड है। तो अगर आपका ये रैंक आ रहा है तो फिर आप क्या कर सकते हो, हमारे प्रिडिक्टर्स भी बन चुके हैं, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। पुट करो वो रैंक और पता करो कि उस रैंक पे आपको कौन से कॉलेजेस मिलने के चांसेस हैं। एक ओवरऑल वीडियो तो मैं बना रहा हूं, लेकिन अगर आपको और कॉलेजेस का देखना है तो वो भी आप देख सकते हो, क्योंकि इसमें हमारे डीम्ड यूनिवर्सिटी और जो सारे कोटा रहते हैं, मैं आपको एक जिस दिखाई देता हूँ। मतलब यहाँ पे तो मैं एक सिर्फ जनरल डिस्कशन करूंगा, लेकिन इस प्रिडिक्टर में आप देख सकते हो कि कोई स्पेशल कोटा अगर आपके पास है, जैसे कि, अ, foreign country quota, NRI quota, IP quota, Delhi NCR quota, ESIC quota, ये जो स्पेशल कोटाज होते हैं इसके बेसिस पे आप जानना चाहते हो कि आपको कौन से कॉलेजेस मिल जाएंगे, तो प्लीज़ जाके इस टूल को यूज़ करो। कॉस्ट बड़ा नॉमिनल है अभी 199 का। ओके, तो ये आपकी काउंसलिंग तक हेल्प करेगा। ऑल इंडिया के MBBS Colleges की इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगी इसमें। चलो तो बैक टू our presentation. तो हम डिस्कस कर रहे हैं 500 टू 600 में हमें कौन से कॉलेजेस मिलने वाले हैं। तो एक चीज वीडियो स्टार्ट करने से पहले कि इनकेस अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है, कंफ्यूज हो रहा है कि कौन सा सही ऑप्शन है आपके लिए, अगर ड्रॉप लेने का मन कर रहा है, समझ में नहीं आ रहा है, अब्रॉड जाने का है, प्राइवेट कॉलेज जाने का है, समझना चाह रहे हो कौन से सही ऑप्शंस रहेंगे, तो ये आप जाइए हमारी टीम से डिस्कस करिए, बात करिए और समझिए कि आपके लिए सही ऑप्शंस क्या रहने वाले हैं। चलो, तो जो स्टेट हमें टारगेट करना है इस स्कोर पे, 500 टू 6 के स्कोर पे जो हमें कॉलेज स्टेट्स को टारगेट करना है, उसमें गोवा है, वेस्ट बंगाल है, जम्मू कश्मीर है, उत्तराखंड है, मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़, कर्नाटका, आसाम, त्रिपुरा और मणिपुर। अब यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, ये जो स्टेट्स हैं, कर्नाटका, कर्नाटका स्टेट में आपको थोड़ा बहुत लैंग्वेज का इशू आ सकता है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे नेटिव लैंग्वेज हिंदी नहीं है, वहाँ पे नेटिव लैंग्वेज हिंदी नहीं है। तो मेजरली जो हिंदी बेल्ट के स्टूडेंट होते हैं, जो कि नॉर्दर्न पार्ट ऑफ इंडिया के स्टूडेंट होते हैं, वो प्रेफर करते हैं कि हमें नॉर्दर्न पार्ट ऑफ इंडिया में ही कॉलेज मिलना है। तो यहाँ पे क्या होता है, इन स्टेट्स पे फिर काफ़ी अच्छे तरीके से आपको एडमिशन मिल सकता है अगर आप वहाँ पे जाना चाहते हो। क्यों? क्योंकि वहाँ पे फिर कट ऑफ थोड़ा सा एक अच्छी रेंज में हमें मिल जाता है जिसको हम एक्सपेक्टेशन कर रहे हैं। तो ये एक छोटा सा अपडेट है जो कि स्टूडेंट्स को नहीं पता होता। अब अगर आपकी रैंक आ रही है अराउंड 80,000 से लेके 85,000 तक, अगर आपकी रैंक आ रही है एटी, एटी थाउजेंड से 85,000 तक, तो ये इंस्टीट्यूशन आप टारगेट कर सकते हो, ये इंस्टीट्यूशन आप टारगेट कर सकते हो। फिर नेक्स्ट आते हैं हम 75,000 से लेके 80,000 तक। तो 75,000 से लेके 85,000 तक आप इन इंस्टीट्यूशन को टारगेट कर सकते हो। जैसे कि एक इंस्टीट्यूशन रतलाम का आ रहा है आपके पास, एक इंस्टीट्यूशन पुडुचेरी का आ रहा है। तो आप देख सकते हो एक एक्सटेंसिव लिस्ट है, एक्सटेंसिव लिस्ट है। फीस एक एक्सपेक्टेड फीस है, फीस चेंज होगी, तो ये सिर्फ एक जनरल आइडिया दे रहे हैं हम फीस के बारे में। फिर हम बात करते हैं 65,000 से लेके 70,000, एक अच्छी रैंक है, लेकिन अगेन थोड़ा सा जो हमें फोकस करना है कॉलेजेस के लिए, हमें कुछ ये वाले कॉलेजेस पे फोकस करना है। जैसे कि आप देख रहे हो ये साउथ का कॉलेज है, फिर आपके पास ये उड़ीसा का कॉलेज है। तो ये चीज़ें आपको पता होना चाहिए कि आपको इन इंस्टीट्यूशंस को टारगेट करना ही करना है। फिर 60,000 से लेके 65,000 तक तो आप देख सकते हो ये इंस्टीट्यूशन हम टारगेट कर सकते हैं। ये सेंट्रल इंडिया का इंस्टीट्यूशन है यहाँ पे। फिर आप देख सकते हो कुछ institution southern part of India में भी हैं, कुछ institution southern part of India में ही हैं। फिर हम आ जाते हैं 55,000 से लेके 60,000 तक। अब देखो ये एक्सटेंसिव लिस्ट है, एक्सटेंसिव लिस्ट है जो जिसमें Government Medical Colleges का मैंने डिस्कशन किया। लेकिन अगर आप चाहते हो कि और आपको अच्छी लिस्ट मिले जिसमें और आ, बिल्कुल सिलेक्टेड ऑप्शंस मिले आपको, तो अगेन आपको फिर हमारा टूल यूज़ करना पड़ेगा। तो आप देख सकते हो अब आपके पास 55,000 से लेके 60,000 तक आपको इन इंस्टीट्यूशन को टारगेट करना है। फिर जैसे कि मैंने डिस्कस किया था, हमारे पास सिर्फ और सिर्फ वही रैंक प्रेडिक्टर नहीं है, हमारे पास ऑल इंडिया प्रेडिक्टर भी है, एम्स का प्रेडिक्टर भी हमारा रेडी है, आप स्टेट प्रेडिक्टर्स देख सकते हो, आयुष का प्रेडिक्टर भी रेडी है। तो आप ये सारे के सारे प्रेडिक्टर से फाइंड आउट कर सकते हो कि आप कौन से कॉलेज के लिए एलिजिबल हो बेस्ड ऑन your ranking. और ये सारा का सारा डेटा बैक्ड है, ऐसा नहीं कि मैं सिर्फ बोल रहा हूँ, ये सारा का सारा डेटा बैक्ड है। फिर हम आगे बढ़ते हैं, अब हमारे पास आ जाता है 50,000 से लेके 55,000 तक, तो यहाँ पे आप इन इंस्टीट्यूशन को टारगेट कर सकते हैं। फिर हम बात करते हैं 45,000 से लेके 50,000 तक, तो आप इन इंस्टीट्यूशन को टारगेट कर सकते हो। यहाँ पे आपके पास एक स्पेशल कॉलेज भी आ रहा है ईएसआईसी का। अब काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को नहीं पता होता कि ईएसआईसी का एक स्पेशल स्कीम होता है, स्पेशल कोटा होता है, जिसमें सीट रिजर्व रहती है उन स्टूडेंट्स के लिए जिनके पास ईएस, जिनके पेरेंट्स के पास ईएसआईसी कार्ड का कार्ड रहता है और उनका इंश्योरेंस वहाँ पे होता है, मतलब एक इंश्योर्ड पर्सन का उनके पास कार्ड होता है। इसके बारे में जानना है डिटेल, मैंने एक वीडियो बनाया है, रजिस्ट्रेशन अभी स्टार्ट हो चुका है तो जाके आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। क्यों मैं ये चीज़ आपको बता रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे कट ऑफ कम जाता है। जैसे कि मैं कोटे की बात करूँ, हमारे टूल में जो दिया है, तो हमने स्पेसिफिकली एक ईएसआईसी कोटे के कॉलेजेस की भी बात करी है, स्पेसिफिकली ईएसआईसी के कोटे के कॉलेजेस की भी बात करी है, जहां पे आप उन कॉलेजेस को टारगेट कर सकते हो जो कि सिर्फ उन स्टूडेंट्स के लिए रिजर्व हैं जिनके पास ईएसआईसी का कार्ड होता है। फिर हम आ जाते हैं फोर्टी, फोर्टी थाउजेंड से लेके फोर्टी फाइव थाउजेंड की रैंक पे। इन इंस्टीट्यूशन को आप टारगेट कर सकते हैं। आप चाहो तो बेटर यह है स्क्रीनशॉट ले लो, स्क्रीनशॉट लेने में आपके पास काफ़ी आसानी हो जाएगी। फिर थर्टी फाइव थाउजेंड से लेके फोर्टी थाउजेंड तक आप इन इंस्टीट्यूशन को टारगेट कर सकते हो। अब देखो थर्टी फाइव थाउजेंड से लेके फोर्टी फाइव थाउजेंड ये ऐसी रैंक है जिसमें आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस ओपन रहते हैं। जैसे जैसे आप रैंक वन लाख टुवर्ड्स वन लाख होती है, ऑप्शंस आपके घटते जाते हैं, लेकिन थर्टी थाउजेंड से लेके थर्टी फाइव थाउजेंड से लेके फोर्टी थाउजेंड तक आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस ओपन हो जाते हैं और उनमें से कुछ अच्छे ऑप्शंस आपके पास ये हैं। फिर हम आ जाते हैं थर्टी थाउजेंड से लेके थर्टी फाइव थाउजेंड तक, तो इन इंस्टीट्यूशन को आप टारगेट कर सकते हो, इन इंस्टीट्यूशन को आप टारगेट कर सकते हो। फिर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से लेके थर्टी थाउजेंड की रैंक पे आप कौन से इंस्टीट्यूशन को टारगेट कर सकते हो, तो आपके पास ये ऑप्शंस आ रहे हैं, जिसमें कुछ मध्य प्रदेश के इंस्टीट्यूशन हैं, कुछ नॉर्दर्न पार्ट ऑफ इंडिया के इंस्टीट्यूशन हैं और कुछ मेरे यस कुछ सदर्न पार्ट ऑफ इंडिया के इंस्टीट्यूशन हैं। तो ये चीज़ आपको एक्सटेंसिवली समझनी पड़ेगी। तो एक चीज़ जो मैं आपको अभी भी बताना चाहूँगा कि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स मिस्टेक करते हैं, वो ये करते हैं कि उन्हें गिने चुने कॉलेजेस का नाम पता होता है, जैसे कि मान लीजिए एम्स या फिर Government Medical Colleges, बस गिने चुने कॉलेजेस के नाम पता होते हैं, उन्हें उनके कोटा के बारे में नहीं पता होता है, उन्हें ये नहीं पता होता कि उनके पास क्या एक्स्ट्रा प्रिविलेजेस हैं जो कि दूसरे स्टूडेंट्स के पास नहीं है। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। क्या आपको पता है एक सिंगल गर्ल चाइल्ड कोटा होता है, एक सिंगल गर्ल चाइल्ड कोटा होता है, मतलब अगर एक, एक पेरेंट्स हैं, उनकी अगर एक लौती बेटी है, एक लौती बेटी है तो उसके लिए एक स्पेशल कोटा है। इस पे मैंने एक स्पेसिफिकली वीडियो बनाया है, जाके यूट्यूब चैनल पे देखिए हमारे, आपको पता पड़ेगा। एक पुलिस का कोटा होता है कि मतलब अगर आपके पेरेंट्स पुलिस में हैं उनके लिए एक स्पेशल कोटा होता है। तो ये छोटी छोटी चीजें ना तो पेरेंट्स को पता होती है और ना तो स्टूडेंट्स को पता होती है। तो मेरा सजेशन ये है, चैनल पे जाओ, सब्सक्राइब करो चैनल को, इंस्टाग्राम पे फॉलो करो हमें, और मेक श्योर करो कि आप ये छोटी छोटी इंफॉर्मेशन लेके ये छोटी-छोटी इन्फॉर्मेशन लेके आप सही रास्ते पे जा रहे हो, एक सही रैंक के साथ सही कॉलेज की तरफ बढ़ रहे हो। और यार हमसे कनेक्ट होना है दूसरे प्लेटफॉर्म्स पे तो इस क्यूआर कोड को स्कैन करो और हमसे जुड़े रहो। तो इसी के साथ मैं हूं अविनाश, मेरा काम है रास्ता दिखाना, उस पर चलना आपका काम है।
I hope you like this video. For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.